पाकुण के धर्ती पर पहली बार जूट महोचसाव मिला का आयोजन किया गया है ये जो काजकरम किया गया है ग्रामिन विकास विभाग और जीला परसासन के संजुक पहल से ये काजकरम किया गया है इस काजकरम का में उद्देश से है कि ये जूट बाहुल छेतर है और जूट को बढ़ावा देने और किसानों के इसका सही कीमत मिलने इसको लेकर ये प्रोग्राम किया गया है इसके तेयारी काफी दिनों से चल रही है और जीला परसासन के अथक परियास से ये प्रोग्राम किया गया है और आज इनकी सुरुवात जो है मानिने ग्रामिन विकास मंतरी आलमगीर आलम के द्वारा किया गया आप तस्विरे को माध्यम से देख पा रहे हैं कि ये जो है किस तरह से यहां पर इस्टोल लगाया गया है जारखन के अलावे अन्य राजे से भी यहां पर जूट से बने समान का इस्टोल लगाया गया है ताकि इस्थानिया जो किसान है उनको इनके कीमत मिल पाये आउंको का साथ हैं कि जूट मिला के अलावे यहां पर किसान मिला साथ ही साथ रोजगार मिला कभी आयजन किया गया है जिसे इस्थानिय यूबाओं को रोजगार मिल सके पाकुड में पहली बार जूट महात्साव का आयजन किया गया है और लोग यहां पर काफी खुस है किसान इस्था सब्सक्राइब करेंगे जूट बाहुल छेट्र रहें उसकी जो कीमत है कहीं नहीं मिल पारी थे उनका साब किसानों को यह भी कहना है इस तरह से अगर प्रोग्राम किया गया है तो कहीं नहीं कहीं जूट को बढ़ावा देगी जूट संबंदि जो समान वेल्कम तू चाचा मावातन बैल थास्यादकार संजय मिश्रा से भुजार रिशा है कि वह खाड़े में कूध है और फुल्ट उसको टॉफिस है नमास है लगता है समाधी लेली अरे फुल्ट उसको टॉड़े नहीं मजबूती ही हमारी पहचार चार धामों में से एक रामेश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी, कन्याकुमारी मदुरै, मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकार्जुन जोतरलिंका जार्खन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्याद धार्मिक रेल यात्रा केश्री नर्सिंग हों तहला तल्ला पिसका मोड राची